सुप्रभातम। विषय नैतिक शिक्षा, कक्षा चार, पाठ दो, प्रकरण आर्य समाज। आर्य समाज एक संस्था है और यह संस्था समाज को, देश को किस प्रकार सहायता प्रदान करती है, आइए इस पाठ पर विचार करें। आर्य समाज ईश्वर में विश्वास रखने वालों की संस्था है, अर्थात यह भगवान को मानने वाली संस्था है। इसकी स्थापना सन 1875 में महर्षि दयानंद ने मुंबई नगर में की थी। स्वामी दयानंद जी ने इसकी स्थापना अर्थात इसको बनाया था 1875 ईस्वी मुंबई शहर में। महर्षि दयानंद वेदों को ईश्वरीय ज्ञान मानते थे, अर्थात वेद ईश्वर ने दिए हैं, किसी पुरुष ने या किसी व्यक्ति विशेष ने नहीं बनाए हैं, ऐसा स्वामी दयानंद जी का मानना था। आर्य समाज का मानना है कि ईश्वर सब सत्य विद्याओं का आदि मूल है, अर्थात ईश्वर जितनी भी इस संसार में विद्याएँ दिखाई दे रही हैं, दृष्टिगोचर हो रही हैं, वह सब हमें ईश्वर से प्राप्त होती है। अर्थात जितनी भी शक्तियाँ हैं वह सब हमें ईश्वर से प्राप्त हो रही है। वह ईश्वर सच्चिदानंद स्वरूप, सर्वशक्तिमान, सर्वव्यापक और नित्य है, अर्थात हमेशा रहने वाला है। एकमात्र उसी की उपासना करनी चाहिए। तो ऐसे ही ईश्वर की हमें पूजा करनी चाहिए जो सत्य, चित्त और आनंद से युक्त है, जो सर्वशक्तिमान है अर्थात सुप्रीम पावर है, और जो सर्वव्यापक है अर्थात हर एक जगह पत्ते पत्ते में, कण कण में समाया हुआ है। ऐसे ईश्वर की ही हमें पूजा करनी चाहिए। वेद सब सत्य विद्याओं का मूल ग्रंथ है और जितनी भी विद्याएँ हैं उन सब का सोर्स वेद है, इसीलिए वेद को पढ़ना चाहिए। आर्य समाज ने भारत में तथा विश्व में वेदों को फैलाने का निरंतर प्रयास किया है। भारत के अलावा अन्य देशों में भी आर्य समाज ने इसके प्रचार प्रसार पर बल दिया। आर्य समाज के संस्थापक महर्षि दयानंद वेदों से निकालकर ऐसी बातें प्रकाश में लाई जो आधुनिक जगत के विज्ञान की कसौटी पर पूरी तरह खरी उतरती है। स्वामी दयानंद जी ने ऐसे साइंटिफिक और लॉजिकल तथ्यों को वेदों से निकाल करके समाज के सामने लेकर आए जो आधुनिक युग पर विशेष प्रभाव रखती है और साइंस भी उसे स्वीकार करता है। वेदों के आधार पर उन्होंने बताया कि ईश्वर एक ही है तथा गुणों के आधार पर ईश्वर के अनेक नाम हैं।
आर्य समाज कर्म फल और मुक्ति में विश्वास रखता है, अर्थात कि कर्म करते चलिए, फल की चिंता न करें और मुक्ति अर्थात जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो जाना। जन्म मृत्यु के चक्र से छूट जाना ही मृत्यु है। महर्षि दयानंद महान राष्ट्रवादी थे, अर्थात देश के लिए, समाज के लिए कल्याणकारक विचारों को अपने अंदर संयोजे हुए थे। उनका आर्य समाज आंदोलन आधुनिक युग में देश की उन्नति के लिए कार्य कर रहा है। देश को स्वतंत्र कराने में भी आर्य समाज का विशेष योगदान रहा था। आर्यजन विधवा विवाह के पक्ष में है। पहले विधवाओं को अपने पति के साथ में ही जला दिया जाता था, परंतु आर्य समाज ने इसका घोर विरोध किया तथा उन विधवाओं को पुनः विवाह करने की योग्यता क्षमता प्रदान की। बाल विवाह, जात पात, अभक्ष्य भक्षण, मद्यपान के विरोधी हैं, अर्थात बाल्यावस्था में विवाह कर देना, जन्मना जात पात के आधार पर पंडित, पुरोहित, विद्वान घोषित कर देना, अभक्ष्य भक्षण न खाने योग्य चीज़ों को खाना अर्थात मांस, मदिरा इत्यादि, शराब इत्यादि का विरोधी है। इनका खान पान नहीं करना चाहिए, इनका सेवन नहीं करना चाहिए। यज्ञ आदि संस्कारों को मानते हैं तथा हवन यज्ञ को यह संस्था मानती है तथा प्रचार प्रसार में इसका विशेष योगदान रहता है। आर्य समाज की लोकप्रियता के मुख्य आधार ये हैं। आर्य समाज क्यों फेमस है, आर्य समाज के कार्य को लोग कैसे जानते हैं, तो ये निम्नलिखित कार्य है। वेदों की पुनः प्रतिष्ठा। वेद विलुप्त हो गए थे, तब आर्य समाज ने ही वेदों को फिर से प्रतिष्ठित किया। एक परमात्मा की पूजा। आप समाज में देखते हैं कि अनेक देवी देवताओं की पूजा होती है, परंतु आर्य समाज केवल एक ही ईश्वर की पूजा करता है, जिसका निज नाम ओम है। वेदों की अपौरुषेयता। वेद भगवान ने हमें दिए हैं, किसी पुरुष ने नहीं बनाए, इस बात को आर्य समाज स्वीकार करता है। जन्मना जात पात का खंडन। जन्म से पुरोहित, पंडित, ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र, इन सब का खंडन करता है, अर्थात कर्म के आधार पर मनुष्य, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र बनने का योग्यता और सामर्थ्य रखें, ऐसा समाज मानता है। दलितोद्धार। ऐसे लोग जो पिछड़ गए हैं उनका उद्धार करना। यह मानना कि भारत भारतीयों का है, यह भारत मनुष्य जाति आर्यों का है।
सबकी उन्नति में अपनी उन्नति समझना, सब लोग उन्नति करें उसी उन्नति में अपनी उन्नति को ही समझना इसकी लोकप्रियता के मुख्य आधार हैं। और समाज सेवा, समाज की सेवा करना इस समाज का मुख्य उद्देश्य है। इस प्रकार से हमारा यह अध्याय समाप्त होता है। आइए इसके अभ्यास पर नज़र डालें। आर्य समाज की स्थापना कब, कहाँ और किसने की? तो आर्य समाज की स्थापना 1875 ईस्वी में मुंबई में स्वामी दयानंद जी ने की। दूसरा, आर्य समाज का वैधानिक मंतव्य क्या है? प्रश्न नंबर तीन, आर्य समाज के अनुसार ईश्वर का क्या स्वरूप है? प्रश्न चार, आर्य समाज किन बातों का विरोधी है? और प्रश्न पाँच, आर्य समाज की लोकप्रियता के तीन आधार बताइए। इन सब प्रश्नों के उत्तर आप यहाँ पर देख सकते हैं। इन प्रश्नों को अच्छे से पढ़ करके, इनके उत्तर को दोहरा करके आप इसे या तो अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिख सकते हैं अथवा स्क्रीनशॉट के माध्यम से आप अपने मोबाइल में ही इसे रख सकते हैं। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।